आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों के उपचुनाव के प्रचार में तेजी, सभी दलों के वरिष्ठ नेता और स्टार प्रचारक कर रहे हैं आम सभाएँ। रैली, होर्डिंग, चुनावी पाठशाला और रंगोली जैसे अभिनव प्रयासों से उपचुनावों में मतदाता जागरूकता के प्रयास तेज। बोरखेड़ी नदी को पुनर्जीवित करने के लिए नीमच को मिला राष्ट्रीय जल पुरस्कार और प्रदेश में रात में बढ़ रही है सर्दी, लेकिन तेज धूप खिलने से दिन का तापमान बना हुआ है सामान्य। अब समाचार विस्तार से। मध्यप्रदेश में विधानसभा की 28 सीटों पर हो रहे चुनाव के लिए प्रचार चरम पर है। उपचुनाव में मतदान के कुछ दिन शेष रह गए हैं। वहीं चुनाव आयोग भी निष्पक्ष चुनाव के साथ साथ अधिकतम मतदान सुनिश्चित करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है। हमारे शिवपुरी संवाददाता ने बताया है कि नरेंद्र सिंह तोमर ने आज भाजपा उम्मीदवार के पक्ष में आमसभा में हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र की मजबूती के लिए सभी को मताधिकार का उपयोग करना चाहिए।
आज लोकतंत्र है, वोट डालने का अधिकार हर गरीब आदमी को है और ये वोट डालने का अधिकार कांग्रेस ने जनता को नहीं दिया, ये वोट डालने का अधिकार हमारे पुरखों के बलिदान के परिणाम स्वरूप देश की जनता को मिला है। और जब ये अधिकार हमें मिला है तो हर गरीब आदमी को मुख्यमंत्री बनने का अधिकार है, अगर वो जनता उस क्षेत्र की उसे बनाना चाहती है।
उधर शिवपुरी में कल हुई आमसभा में कांग्रेस के स्टार प्रचारक सचिन पायलट ने कहा कि मतदाता के वोट से मनपसंद सरकार का निर्णय हो सकता है।
लेकिन मैं जानता हूँ लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि कोई कितना बड़ा हो जाए, कितने बड़े पद पर बैठे, लेकिन वोट मांगने के लिए पाँच साल अपना सर झुका के उसको हाथ जोड़कर वोट मांगना पड़ेगा। ये लोकतंत्र की खूबी है।
दूसरी ओर छतरपुर संवाददाता ने हमें बताया है कि बड़ा मलहरा विधानसभा क्षेत्र में पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कांग्रेस प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने अपनी सरकार के कार्यकाल में किए गए योजनाओं की जानकारी भी दी। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने ग्वालियर के हजीरा में भाजपा प्रत्याशी प्रद्युमन सिंह तोमर के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। इसके अलावा विधानसभा क्षेत्र ग्वालियर, ग्वालियर पूर्व और डबरा में प्रत्याशियों द्वारा सघन JANSAMPARK अभियान के साथ नुक्कड़ सभाओं का दौर भी जारी है।
भारत ने कोविड नाइन्टीन से लड़ाई में महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। कोविड से स्वस्थ होने की दर नब्बे दशमलव आठ पांच प्रतिशत हो गई है। इसके साथ ही कोविड नाइन्टीन महामारी से स्वस्थ लोगों की संख्या करीब बहत्तर लाख साठ हजार हो गई है। देश में कोविड से स्वस्थ लोगों की संख्या इलाज करा रहे मरीजों से करीब बारह गुना हो गई है। पिछले चौबीस घंटों में करीब उनसठ हजार रोगी स्वस्थ हुए हैं। इस दौरान करीब चवालीस हजार लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। इस समय छह लाख दस हजार आठ सौ तीन मरीजों का इलाज चल रहा है, जो कुल संक्रमित लोगों का करीब सात दशमलव छह चार प्रतिशत है। रोजाना स्वस्थ हो रहे लोगों की संख्या बढ़ने और मृत्यु दर कम बनी रहने के कारण भारत में कोविड मरीजों की संख्या कम करने में मदद मिल रही है। कोरोना से बचाव के लिए प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किए गए जन आंदोलन का समर्थन करते हुए वरिष्ठ पत्रकार अनिल सौमित्र ने कोरोना से बचने के लिए नागरिकों से मास्क पहनने और दो गज की दूरी के नियम का पालन करने की अपील की है। आइए आपको सुनवाते हैं उनका संदेश।
आवश्यक ये है कि जो दिशा निर्देश बताए गए हैं विशेषज्ञों के द्वारा, आपके धर्मगुरुओं के द्वारा, उसका पालन करें और तभी भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाएँ और वहाँ जाके अगर आप पूजा अर्चना करेंगे, आराधना उपासना करेंगे, तभी आपको उसका लाभ मिलेगा, अन्यथा लाभ की जगह आपके लिए हानि होगी। तो मास्क का उपयोग करें, सैनिटाइजर का उपयोग करें, भीड़ भाड़ वाली जगह से बचें और भीड़ पैदा न करें, भगदड़ पैदा न करें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश के विधानसभा उपचुनाव में मत प्रतिशत बढ़ाने के लिए विभिन्न गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। इंदौर जिले के सांवेर में ग्रामीण महिलाएँ रंगोली और मेहंदी बनाकर मतदान का संदेश दे रही हैं। स्वीप अभियान के तहत उपचुनाव वाले विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव पाठशाला, मतदाता शपथ, जागरूकता होर्डिंग लगाना, रैली निकालना और बुजुर्ग तथा दिव्यांग मतदाताओं का सम्मान जैसे कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। कला पथक के दल गीत संगीत के माध्यम से मतदाताओं को मतदान की महत्ता समझा रहे हैं। छतरपुर जिले के बड़ा मलहरा विधानसभा उपचुनाव में भी कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करते हुए मतदान की शपथ दिलाई गई। ग्वालियर कलेक्टर ने एक पत्र के जरिए मतदाताओं से तीन नवंबर को मतदान की अपील की है। खंडवा जिले की मांधाता सीट पर भी विभिन्न गतिविधियों के जरिए मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। देवास जिले के हाटपिपलिया विधानसभा उपनिर्वाचन में मतदाता जागरूकता के लिए वोटर सेल्फी प्वाइंट बनाए गए हैं। साथ ही आंगनवाड़ी कार्यकर्ता घर घर जाकर मतदाताओं को जागरूक कर रहे हैं। नीमच जिले को बोरखेड़ी नदी के पुनर्जीवन कार्यक्रम अंतर्गत किए जा रहे कार्यों के लिए वर्ष दो हजार उन्नीस के लिए राष्ट्रीय जल पुरस्कार अंतर्गत पश्चिम क्षेत्र में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। गौरतलब है कि केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल संरक्षण और जल प्रबंधन के लिए प्रोत्साहन करने के लिए वर्ष 2018 से राष्ट्रीय जल पुरस्कार दिए जा रहे हैं। इस पुरस्कार के लिए नीमच जिले से उत्कृष्ट जिला जल संरक्षण कार्य और नदी पुनर्जीवन कार्यक्रम की दोनों श्रेणियों में नामांकन प्रस्तुत किए गए थे।
केंद्रीय जांच दल द्वारा कार्यों का भौतिक सत्यापन करने के बाद नीमच जिले को पुरस्कार के लिए चुना गया। उज्जैन के पास पवासा थाना क्षेत्र के पांड्याखेड़ी चौराहे पर तेज रफ्तार डंपर ने बाइक पर सवार परिवार को टक्कर मार दी। इस हादसे में तीन बच्चों की मौके पर मौत हो गई। इलाज के दौरान बच्चों की मां ने भी दम तोड़ दिया। पवासा थाना प्रभारी ने बताया कि मृतकों में दो लड़कियां और दो माह का बच्चा शामिल है। गंभीर रूप से घायल पिता को अस्पताल में भर्ती किया गया है। अब बात मौसम की। प्रदेश में रात के तापमान में लगातार हो रही गिरावट से ठंडक बढ़ती जा रही है, लेकिन दिन में तापमान सामान्य से करीब दो डिग्री अधिक बना हुआ है। मौसम केंद्र के अनुसार उत्तर भारत में बर्फबारी होने और ठंडी हवाएं चलने के बाद ही प्रदेश में दिन के तापमान में गिरावट आएगी और दिन में तेज सर्दी पड़ने लगेगी। अधिकांश संभागों में अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ है और सभी जगह आसमान साफ रहने के साथ मौसम सामान्य बना हुआ है। रीवा, शहडोल, सागर और ग्वालियर संभाग में सामान्य से अधिक और शेष संभागों में तापमान सामान्य बना हुआ है। सर्वाधिक अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस दमोह में दर्ज किया गया। सबसे न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस दतिया में रहा। मौसम केंद्र के अनुसार अगले 24 घंटों में प्रदेश के सभी जिलों में मौसम सामान्य रहेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। बिहार विधानसभा की इकहत्तर सीटों पर शाम पांच बजे तक मिले आंकड़ों के अनुसार इक्यावन दशमलव नौ एक प्रतिशत मतदान हो चुका था। रिजर्व बैंक ने सभी ऋणदाता संस्थाओं से दो करोड़ रुपए तक के ऋण पर पहली मार्च से छह महीने तक की अवधि की ब्याज माफी की राशि कर्जदारों के खातों में पांच नवंबर तक जमा कराने को कहा है। केरल में सोने की तस्करी में कथित रूप से शामिल शिवशंकर को आज तिरुवनंतपुरम में प्रवर्तन निदेशालय ने हिरासत में ले लिया है। नीमच में विद्यार्थियों द्वारा बनाई गई स्वचलित थर्मल स्कैनिंग सह सैनिटाइजर मशीन का जिला कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक ने लोकार्पण किया। शहडोल जिले में स्वामित्व योजना के तहत तीन चरणों में सर्वे का काम किया जाएगा। ग्वालियर जिले में जिला कलेक्टर ने धान के अवशेषों नरवाई को खेतों में ही जलाए जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। टीकमगढ़ जिले के सभी लोक सेवा केंद्रों पर आयुष्मान भारत लाभार्थी कार्ड सेवा आज से शुरू कर दी गई है। और नीमच कृषि विज्ञान केंद्र में चार नवंबर से मसाला और औषधियों मूल्य संवर्धन पर प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों के उपचुनाव के प्रचार में तेजी, सभी दलों के वरिष्ठ नेता और स्टार प्रचारक कर रहे हैं आम सभाएं। रैली, होर्डिंग, चुनावी पाठशाला और रंगोली जैसे अभिनव प्रयासों से उपचुनावों में मतदाता जागरूकता के प्रयास तेज। बोरखेड़ी नदी को पुनर्जीवित करने के लिए नीमच को मिला राष्ट्रीय जल पुरस्कार। और प्रदेश में रात में बढ़ रही है सर्दी, लेकिन तेज धूप खिलने से दिन का तापमान बना हुआ है सामान्य। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।